गाइस, ये वीडियो Traceability system के ऊपर एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन है जिसमें सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर किए गए हैं। ज़रूर देखें ये वीडियो। मान लीजिए आपका एक प्रोडक्ट है जो कि मार्केट में यूज़ हो रहा है और उसमें एक quality इशू आता है। आपका कस्टमर वो प्रोडक्ट लेकर आपके पास आता है और वो आपसे बोलता है कि एक प्रॉपर रूट कॉज एनालिसिस करके मुझे बताओ कि इस प्रोडक्ट में quality इशू क्यों आया। तो प्रोडक्ट को लेकर ही आपको ट्रैक करना पड़ेगा प्रोडक्शन के हर एक स्टेप को कि कहाँ से वो quality इशू आ रहा है। इस ट्रैकिंग के सिस्टम को ही Traceability system कहते हैं गाइस। तो ट्रैकिंग करने के लिए या तो हमें एक बारकोड चाहिए या फिर एक सीरियल नंबर चाहिए जो कि प्रोडक्ट की पैकिंग पे या प्रोडक्ट पर हो, तो हमें वो नंबर कस्टमर से मिल जाएगा। अगर प्रोडक्ट पर ही वो नंबर प्रेजेंट है तो सबसे अच्छा रहता है। इस नंबर से हम फाइनल इंस्पेक्शन रिपोर्ट को एक्सेस करेंगे। फाइनल इंस्पेक्शन रिपोर्ट से हम ये भी पता करेंगे कि इन प्रोसेस कब हुआ, तो इन प्रोसेस की रिपोर्ट्स हम चेक करेंगे। उससे हमें इंस्पेक्टर, ऑपरेटर, मशीन का पता चल जाएगा और फिर हम इनकमिंग Quality Control की रिपोर्ट तक जाएंगे, जिससे हमें सप्लायर और उस प्रोडक्ट का इन उस प्रोडक्ट के रॉ मटेरियल का इनवॉइस नंबर मिल जाएगा। फिर उस इनवॉइस नंबर से हम सप्लायर के एंड पर जो इंस्पेक्टर था, मशीन थी और जो भी इंस्ट्रूमेंट्स थे इंस्पेक्शन के, उनका पता चल जाएगा। मटेरियल के टेस्ट सर्टिफिकेट का पता हमें चल जाएगा और हम एनालाइज करेंगे कि प्रॉब्लम कहाँ से आ रही है, मशीन से आ रही है, टूल से आ रही है, इंस्पेक्टर से आ रही है या फिर ऑपरेटर से आ रही है या फिर manufacturing मेथड से आ रही है। और फिर हम उसमें चेंजेस करके प्रोडक्ट के डिज़ाइन को रोबस्ट, प्रोडक्ट के Quality Control को रोबस्ट बनाएंगे और प्रोडक्ट की रिलायबिलिटी को, प्रोडक्ट की विश्वसनीयता को हम बढ़ाएंगे, जिससे कस्टमर सेटिस्फाइड रहे, कस्टमर खुश रहे। Traceability system के फ़ायदे क्या होते हैं? हम प्रोडक्ट की ट्रैकिंग कर सकते हैं। दूसरा, प्रोसेस के हर स्टेप का हम डॉक्यूमेंटेशन मेंटेन रखते हैं, जिससे हमें ट्रबल शूटिंग करने में, रूट कॉज एनालिसिस करने में बड़ा इजी रहता है हमारे लिए। Recall Management कर सकते हैं। मान लीजिए हम, हम, हमें पता चला कि मार्केट में कोई डिफेक्ट आया है, तो हम हर स्टेप पे चेक करके ये पता कर सकते हैं जो प्रोडक्ट है वो किस लॉट का है, और फिर उस लॉट के सारे प्रोडक्ट को हम रिकॉल कर सकते हैं मार्केट से, जिससे कि हमारी ब्रांड वैल्यू मेंटेन रहे, कस्टमर satisfaction इंडेक्स मेंटेन रहे। कंप्लायंस एडहेरेंस, यानी कि जो स्टैंडर्ड हम फॉलो कर रहे हैं वो सारे स्टैंडर्ड को फॉलो करने के लिए, सारे स्टैंडर्ड को आईएसओ और quality मैनेजमेंट स्टैंडर्ड्स को मेंटेन करने के लिए अपने manufacturing यूनिट में Traceability system का होना बहुत ज़रूरी है। और पांचवा, प्रोडक्ट के Quality Control के लिए भी बेटर तरीके से अगर हमें प्रोडक्ट का Quality Control करना है तो traceability system बहुत ज़रूरी है।